रशिया की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है, जहां हाल ही में उसने अपनी ही प्राइवेट आर्मी की बगावत देखी, यहां तक कि पुतिन का आसन तक हिलता दिखने लगा था। उधर यूक्रेन भी लगभग डेढ़ सालों बाद भी अपनी जगह पर अड़ा हुआ है। इस बीच सीरिया ने भी सिर उठाना शुरू कर दिया है। करीब एक हफ्ते पहले इस देश के बागियों ने रूस पर ड्रोन अटैक किया। सीरियाई लोगों में रूस के खिलाफ गुस्सा है, जिसकी वजह है पुतिन की आर्मी, जो सीरिया में सालों से जमी हुई है। हाल ही में रूस ने उत्तर पश्चिम सीरिया के विद्रोहियों के कब्जे वाले इलाकों में एयर स्ट्राइक किया था। इस हमले में 10 से ज़्यादा मौतें हुई थी, जबकि बहुत से लोग घायल हुए थे। सीरिया में बगावत करने वालों ने हमले को नरसंहार माना, जबकि वहां की सरकार ने इस पर कोई ऑफिशियल बयान नहीं दिया है। दरअसल रशिया सीरिया के राष्ट्रपति बशर अल असद का सपोर्ट करते हैं और उन्हें तख्तापलट से बचाने के लिए सालों से वहां रशिया की आर्मी जमा हुई है। साल 2011 से ही जब से सीरिया में गृह युद्ध छिड़ा है, सीरिया के लोग मौजूदा सरकार को पसंद नहीं करते। वो चाहते थे कि सत्ता पलटे और उनकी पसंद की सरकार बने और राष्ट्रपति बशर अल असद से पहले पद छोड़ने की मांग हुई, लेकिन बशर अल असद ये असहमति पसंद नहीं कर पाए और उन्होंने लोगों को दबाना शुरू कर दिया। यहीं से प्रदर्शन हिंसा में बदला और देश सिविल वॉर की चपेट में आ गया। ये मामला यही नहीं रुका। ताकतवर देश मौका देखकर इस लड़ाई में कूद पड़े, जिनमें अमेरिका और रूस शामिल है। सितंबर 2015 में रशियन फेडरेशन ने फॉर्मल तरीके से सीरियाई वॉर में दखल दिया और असद का समर्थन करने लगे और अपनी सेना सीरिया में तैनात कर दी। वहीं दूसरे देश भी हथियारों और पैसों से मदद कर रहे थे, लेकिन बात सिर्फ ताकत दिखाने की नहीं थी। कहा जाता है कि बशर अल असद का तख्तापलट रूस के लिए एक और दोस्त खोने जैसा होगा। रूस पहले से ही अमेरिका और यूरोप की पाबंदियां झेल रहा है। बहुत थोड़े मुल्क उसके मित्र हैं। सीरियाई राष्ट्रपति के साथ भी यही मामला है। अमेरिकी सरकार उसे गिराना चाहती है ताकि रूस और कमजोर हो जाए। इधर रूस इस सत्ता को पलटने से बचाने के लिए सालों से पूरा जोर लगाए हुए है। रूस ने अपनी सेना भेजने के लिए पिछले दलील दी थी कि वो आतंकी ताकतों को खत्म करके अपने दोस्त देश को राहत देना चाहता है। रशियन सेना के साथ साथ सीरियाई सरकार भी विद्रोहियों को कुचलने लगी है। यहां तक कि बहुत से हिस्सों में विद्रोह को दबा दिया गया है। रशियन आर्मी ने जिस तरह से पूरे मामले को संभाला है, उससे मिडल ईस्ट के कई देश प्रभावित हुए हैं। मिडल ईस्ट के कई देश मानने लगे हैं कि मॉस्को से उन्हें अपने रिश्ते बहुत बढ़िया नहीं तो ठीक ठाक जरूर रखने चाहिए, ताकि मौका बेमौका मदद मिल सके। पिछले छह महीनों में रूस ने सीरिया पर साढ़े चार सौ मिलियन डॉलर से ज़्यादा खर्च किए हैं। बाद में वो सीरिया से इसकी वसूली करने लगा, लेकिन अब रूस वहां से अपनी सेना हटाने को बेताब है। क्रेमलिन ने कई बार ये इशारा किया कि सीरिया को अब उसकी ज़रूरत नहीं है और वो अपनी आर्मी वापस बुला लेगा। साल 2016 और 17 के दौरान पुतिन ने खुद ऐसा ऐलान किया था, लेकिन सेनाएं अभी भी इस देश में मौजूद है। यहां तक कि सीरिया की जनता भी अपने यहां तनाव के लिए रूस की सेना को जिम्मेदार मानने लगी है। आज के एक्सप्लेनर में इतना ही। ऐसे और वीडियोस को देखने के लिए देखते रहिए IANS TV.